Back to my channel, my name is Ankur Mendiratta. कौन जीतेगा 2023, किसके सर पर होगा किंग का ताज? 2023 साल आधा खत्म हो चुका है, आधा रहता है, पर जो आधा रहता है लास्ट जो इसका सिक्स मंथ्स रहते हैं उसमें एक से एक धमाकेदार फिल्में आनी है। भाई हमें उम्मीद आदि पुरुष से भी थी, पर आदि पुरुष चली गई, खत्म हो गई। हम तो सोच रहे थे आदि पुरुष कैसे भी करके हजार करोड़ कमाएगी, पर मेरे को नहीं लगता ये वर्ल्ड वाइड 500 करोड़ में भी जा पाएगी। वर्ल्ड वाइड की बात कर रहा हूं, ना कि इंडिया की बात कर रहा हूं। आदि पुरुष का खेल खत्म। अब बात करते हैं आगे क्या आना है। जून ऑलमोस्ट खत्म होने वाला है, जुलाई में कोई बड़ी फिल्म आनी नहीं है, इवेंट फिल्म। अगस्त में आनी है भाई गदर टू आनी है, ओ एम जी टू आनी है और एनिमल आनी है, जिसमें एनिमल और गदर टू से बहुत ज्यादा उम्मीदें हैं और कहीं ना कहीं बीच में ओ एम जी टू भी घुस जाएगी तो थोड़ा बहुत बिजनेस काटेगी। पर यह कह सकता हूं ये जो बड़ी फिल्में दो टकराएंगी, एनिमल और गदर टू, तो दोनों एक दूसरे के बिजनेस को डिवाइड करने वाली हैं, इसलिए थोड़ा सा मुश्किल लगता है कि इन दोनों फिल्मों में से कोई भी हजार करोड़ में जा पाएगी। हाँ, पांच पांच सौ करोड़ करने की पोटेंशियल है, है तो भाई हजार करोड़ की भी, पर क्लैश में बिजनेस डाउन हो जाता है। तो भाई कह सकते हैं हाँ इन दोनों का भी बहुत मुश्किल लग रहा है हजार करोड़ में जाना। अब हम बात करते हैं आगे क्या होने वाला है। salaar है, jawan है और भाई साहब tiger 3 है, फिर डंकी है। तो कौन पहनेगा 2023 में किंग का ताज, उसी पर हम बात करते हैं। जिस हिसाब से jawan का बस बना हुआ है, बहुत तकड़ा है, बहुत तकड़ा है। वो ट्रेड, पब्लिक, फैंस, हर कोई सोच रहे हैं कैसे भी करके, कैसे भी करके jawan थाउजेंड करोड़ क्लब में तो चली जाएगी, क्योंकि जिस हिसाब से अपडेट बाहर आ रही है बहुत जबरदस्त है। और salaar चाहे आदि पुरुष पिट गई हो, पर salaar के डायरेक्टर बहुत तगड़े हैं, प्रशांत नील, और उन्होंने जो भाई सिनेमैटिक यूनिवर्स बना रहे हैं ना, अलग लेवल का है। इसलिए salaar की भी बस बहुत अच्छी बनी हुई है और salaar का टीजर बताया जा रहा है कि 7 जुलाई को आ सकता है। अब बात करते हैं भाई उसके बाद अक्टूबर सितंबर में और कौन आ रहा है। भाई सितंबर में akshay kumar भी आ रहे हैं, उनके बारे में कोई बात नहीं कर रहा। अगस्त में उनकी आ रही है ओम जी टू, फिर सितंबर में उनकी आ रही है प्रोडक्शन नंबर 27, फिर अक्टूबर में उनकी आ रही है कैप्सूल गिल जिसका नाम हो चुका है द ग्रेट इंडियन एस्केप। नवंबर में फिर वो आ रहे हैं शिवाजी महाराज की फिल्म लेकर जो मराठी और हिंदी में आनी है। मतलब 4 महीने में 4 फिल्में, akshay kumar सारे रिकॉर्ड तोड़ेंगे। मुझे लगता है ये बंदा अकेले ही 4000 करोड़ कमा के चला जाएगा नीचे से। इसकी 4 फिल्में भी अगर 400 450 करोड़ कमा जाए ना तो बहुत बड़ी बात है, उसकी जीत होगी इसी में, क्योंकि उस सेल्फी का जो हाल हुआ है सबको पता है। तो akshay kumar तो किसी भी तरीके से रेस से बाहर हैं। jawan की हमने बात कर ली, salaar की हमने बात कर ली, उसके बाद आ रहे हैं भाई salmankhan. Salman Khan tiger 3 में धमाका करेंगे भाई। उनकी किसी का भाई किसी की जान भले ही ना चल पाई हो, पर tiger 3 एक ऐसी फ्रेंचाइजी होने वाली है जो बहुत जबरदस्त है और उसमें पठान SHAHRUKH KHAN का भी कैमियो है और वो कैमियो बहुत बस देने वाला है। और रिपोर्ट्स भी ऐसी आ रही है कि tiger 3, tiger 3 इस साल की सबसे बड़ी फिल्मों में शामिल हो सकती है। और उसके बाद दिसंबर में फिर से SHAHRUKH KHAN आ जाएंगे डंकी को लेकर। और डंकी तो भाई क्या ही बोले, मास्टर क्लास डायरेक्टर की फिल्म है जिसको कोई नकार नहीं सकता। और जिस टाइम पर वो रिलीज हो रही है ना, पूरे वर्ल्ड में हॉलीडेज होती हैं और उसका कंटेंट भी ऐसा है कि पूरे वर्ल्ड को कहीं ना कहीं वो अट्रैक्ट करेगा। तो डंकी की रिपोर्ट्स भी बहुत जबरदस्त हैं। तो अभी कह सकते हैं कि हाँ भाई SHAHRUKH KHAN 1000 करोड़ की फिल्म दे चुके हैं, दूसरा कर सकती है और तीसरे के भी बहुत ज्यादा उम्मीद है। और उसके बाद अगर कोई है तो वो है prabhas और salmankhan, इनके बीच में मुकाबला चलना है। जो भी हो इसमें जीत जिसकी होनी है वो ऑडियंस की होनी है, हम लोगों की होनी है, आपकी होनी है, क्योंकि हमें कंटेंट मिलेगा भर भर के। अब आपकी नजर में कौन है वो विनर जो 2023 को जीतेगा, वो जरूर बताएं। बाकी वीडियो में इतना ही। Thanks for watching.